हेलो दोस्तों, मैं सचिन अरोड़ा एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Arora Educator के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। So I hope you all are doing great, आप सब बहुत बढ़िया होंगे। एक बार फिर से हम लोग आ चुके हैं UP Police Computer Operator के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, और वो है बूलियन अलजेब्रा। आज है डे सेवन। हम लोगों ने डे वन से लेकर डे सिक्स तक ये देखा कि प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस आते हैं। हम लोगों ने कई टफ से टफ क्वेश्चंस को सॉल्व किया, आसान से आसान क्वेश्चन को भी देखा, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन को भी देखा और उसके कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करी। आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे बूलियन अलजेब्रा के कॉन्सेप्ट पर और इसके एमसीक्यूज पर कि क्वेश्चन आखिरकार एग्जाम में कहां से आते हैं, कैसा रहता है पैटर्न, क्या कॉन्सेप्ट है बूलियन अलजेब्रा का, क्या क्वेश्चंस पूछे गए और क्या पूछे जा सकते हैं, इस पर कंप्लीट हम लोग बात करेंगे। मुझे उम्मीद है कि डे वन से लेकर डे सिक्स तक जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर्स मैंने डिस्कस किए हैं वो आपने बहुत अच्छे से देखे होंगे और नोट्स भी बनाए होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के डिस्कस करते हैं एक बड़े ही शानदार टॉपिक के साथ, that is Boolean algebra. Syllabus की बात करें तो आप जानते ही हैं कि आपके सामने ये टॉपिक्स हैं और आपको इन टॉपिक्स पर पकड़ बनानी है। Introduction, DBMS, PC software, office automation, workplace productivity tool, computer network, internet, emerging technologies and web publishing, Boolean algebra और डेटा स्ट्रक्चर। सिर्फ बेसिक नहीं बल्कि एडवांस लेवल तक एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको Syllabus भी कवर करना है और इसके साथ साथ एग्जाम होने तक, जब तक एग्जाम की डेट नहीं आ जाती है तब तक आपको कम से कम दो तीन बार इन टॉपिक्स को रिवाइज भी करना है, क्योंकि अगर आप तीन चार बार आप रिवाइज नहीं करेंगे तो पकड़ नहीं बनेगी, तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि हाँ अब कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए हम कर सकते हैं। तो अपनी प्रिपरेशन को अभी से ही बहुत हाई लेवल पे ले जाइए और डेली बेसिस पर तीन से चार घंटे कंप्यूटर जरूर पढ़िए, क्योंकि कंप्यूटर की वेटेज की बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर में कंप्यूटर अस्सी क्वेश्चन आएंगे, जो कि एक अच्छा खासा वेटेज है और लेवल भी यहां पर कम नहीं होता है। बेसिक से एडवांस लेवल तक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बात करें कैसे तैयारी कर सकते हैं आप, तो आप इन कोर्सेज से भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हैं, कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए और इनमें से किसी भी कोर्स से आप कनेक्ट हो सकते हैं। जो कंप्यूटर ऑपरेटर वाला कोर्स है ये ग्यारह जनवरी से लाइव शुरू हो चुका है दो बजे।
कॉन्सेप्ट, एमसीक्यू, पीडीएफ और मॉक टेस्ट चारों मिल रहे हैं। एसआई एएसआई वाले कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो 8 जनवरी से ये शुरू हो चुका है। लाइव की टाइमिंग्स हैं 12 बजे, दोपहर 12 बजे आप लाइव कनेक्ट हो सकते हैं। डेली ये क्लासेस होती हैं और इवन संडे को भी क्लासेस यहां पर कंडक्ट होती हैं। अगर प्रोग्रामर ग्रेड 2 की बात करें, इस वाले कोर्स से अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो 90 प्लस आवर्स का ये आपका कोर्स रहेगा जो आपको पूरा रिकॉर्डेड मोड में मिलेगा। यानी ऑपरेटर और एसआई एएसआई का तो लाइव क्लासेस चल रही हैं जो लाइव आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में भी मिलेंगी, लेकिन प्रोग्रामर ग्रेड 2 वाला ये जो कोर्स है, क्योंकि इसका सिलेबस बहुत वाइड है, इसलिए ये पूरा का पूरा कोर्स आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा, जो आपके एग्जामिनेशन से पहले पहले ये तीनों ही कोर्स आपके खत्म भी होंगे और इनमें रिवीजन भी होगा। सर कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? Arora Educator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए और कंप्यूटर की शानदार तैयारी आप हमारे साथ कर सकते हैं। कोई भी डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ डिस्कशन करना चाहते हैं, दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिएगा, रिप्लाई जरूर मिलेगा आपको। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस सेशन में। क्या है बूलियन अलजेब्रा? बूलियन का मतलब क्या होता है? बूलियन का मतलब होता है या तो हां या तो ना, या तो बारिश होगी या तो बारिश नहीं होगी। ऐसा नहीं होगा कि हम ये कहें कि संभावना है, यानी बूलियन अलजेब्रा में संभावना नाम की कोई चीज नहीं होती। या तो यस होता है या तो नो होता है, या तो सिलेक्शन होगा या तो नहीं होगा। यहां संभावना की बात नहीं होती, यहां पर जीरो और वन की बात होती है, यस या नो की बात होती है, ट्रू या फॉल्स की बात होती है, जिसे बोलते हैं बूलियन अलजेब्रा। क्या है बूलियन अलजेब्रा? आइए एक बार पढ़ते हैं। बूलियन अलजेब्रा की खोज 1854 में जॉर्ज बूली जी ने की थी, इन्होंने की थी, है ना। तो एक बार नमस्ते कर दीजिए। नमस्ते जॉर्ज बूली जी, कैसे हैं आप? तो Boolean algebra was discovered by George Boole in 1854। Very good. Boolean algebra की बात करें तो ये टॉपिक हम पढ़ क्यों रहे हैं, इसका काम क्या है और इसको पढ़ने से फायदा क्या होने वाला है, जरा इसको भी समझिए। बूलियन अलजेब्रा का प्रयोग डिजिटल सर्किट को एनालाइज तथा सिंप्लीफाई करने के लिए किया जाता है। यानी जितने भी डिजिटल सर्किट हैं, जितने भी गेट्स हैं, जितने भी इंटीग्रेटेड सर्किट हैं उनके डिजाइन को सिंप्लीफाई करने के लिए, उनको एनालाइज करने के लिए डिजिटल सर्किट का प्रयोग करते हैं। वेरी गुड। यानी Boolean algebra is used to analyse and simplify the digital circuit. यानी डिजिटल सर्किट्स को समझने के लिए, उनको आसान बनाने के लिए, उनके कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को सरल तरीके से समझने के लिए हम लोग बूलियन अलजेब्रा को पढ़ते हैं, यानी डिजिटल सर्किट को समझते हैं। Very good. Boolean algebra की दोस्तों बात करें तो यहां पर हमें गेट्स को समझना होता है। यानी बूलियन अलजेब्रा में मुख्यतः तीन लॉजिकल बेसिक ऑपरेशन यानी गेट्स होते हैं। आप सब जानते हैं कि बूलियन अलजेब्रा में जो बेसिक गेट्स होते हैं वो कौन से हैं? एंड और नॉट, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और इन्वर्जन के नाम से भी इनको जानते हैं। यानी एंड और नॉट। अगर हम इनके सिंबल्स पर बात करें तो एंड को दर्शाया जाता है उल्टे वी के फॉर्मेट में, अपोजिट we, उल्टा वी। और को दर्शाया जाता है वी के फॉर्मेट में और नॉट को शो किया जाता है कुछ इस तरीके से। एंड गेट अगर हमें बनाना है तो इसको डी के फॉर्मेट में बनाते हैं, ये निकला और ये डी। और गेट डिजाइन करना है तो इस तरीके से डिजाइन करते हैं। और नॉट गेट, जिसको इन्वर्टर गेट भी बोलते हैं, इसको कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है। एंड और नॉट, ये हमारे बेसिक गेट्स होते हैं बूलियन अलजेब्रा में। लेकिन किंतु परंतु अब क्वेश्चन आता है कि सर बेसिक गेट तो हम समझ गए, लेकिन कुल कितने लॉजिकल गेट होते हैं बूलियन अलजेब्रा में? तो आंसर है कुल गेट्स की संख्या सात है। एंड और नॉट बेसिक वाले, नैंड नॉर यूनिवर्सल गेट और एक्स और और एक्स नॉर एडवांस वाले गेट, जिनको ऊपर वाले गेट से ही बनाया गया है, that is x और और एक्स नॉर। यानी टोटल गेट्स की संख्या हो गई seven. AND, NAND, OR, NOR, NOT, XOR और एक्स नॉर। समझ में आया? Very good. अब अगर यहां पर हम बात करें तो लॉजिक गेट्स में जो हमारे गेट्स हैं, बेसिक गेट कितने होते हैं, ये अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आंसर होगा तीन, एंड और नॉट.
एक्सक्लूसिव गेट कितने होते हैं? दो, एक्सॉर एक्सनॉर। यूनिवर्सल गेट कितने होते हैं? यूनिवर्सल का मतलब वो गेट्स जिनका ज्यादातर प्रयोग किया जाता है हार्डवेयर या डिजिटल सर्किट बनाने के लिए, और बेसिक गेट्स को मिलाकर ही यूनिवर्सल गेट बनाए गए। और ये दो तरीके के होते हैं यूनिवर्सल, नैंड और नॉर। तो ये टोटल कितने गेट्स हो गए? तीन दो पांच दो सात, सेवन गेट्स। Very good. अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर बूलियन अलजेब्रा के बेसिक तो हम समझ गए, इसमें कितनी और बातें हैं जो हमें समझनी पड़ेंगी। आइए, बूलियन अलजेब्रा केवल बाइनरी संख्याओं यानी जीरो तथा वन का ही प्रयोग करता है। डिजिटल की बात हो रही है, बाइनरी की बात हो रही है, और बाइनरी का मतलब बिट्स यानी जीरो और वन का ही प्रयोग करता है। Very good. Boolean algebra में वेरिएबल के केवल दो ही मान हो सकते हैं, या तो वन या तो जीरो। यानी जो हम इनपुट देंगे वो भी वन या जीरो ही होगा, और जो इसका आउटपुट निकल के आएगा वो भी वन या जीरो ही होगा। और इनपुट और आउटपुट को दर्शाने के लिए, को रिप्रेजेंट करने के लिए बूलियन अलजेब्रा में ट्रुथ टेबल का प्रयोग करते हैं। यानी बूलियन अलजेब्रा में वेरिएबल के केवल दो ही मान हो सकते हैं, वन का मतलब ट्रू है, जीरो का मतलब फॉल्स है। इनपुट और आउटपुट को शो करने के लिए यहां पर जिस टेबल का प्रयोग करते हैं that is called truth table. Very good. कह रहा है यहां पर जो प्लस ऑपरेटर वेरिएबल है उसको और ऑपरेशन के लिए दर्शाते हैं, यानी प्लस का मतलब यहां पर क्या है, और गेट और ऑपरेशन। मल्टीप्लाई यानी डॉट ऑपरेटर का प्रयोग करते हैं एंड ऑपरेशन को दर्शाने के लिए। तो और का मतलब है प्लस और एंड का मतलब है मल्टीप्लाई या dot. Very very important one. Plus और डॉट एंड ऑपरेशन को शो करता है। ग्रेट। एक सिंबल और है जिसे बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट। ये सिंबल जो आपको दिख रहा है ये कॉम्प्लीमेंट वेरिएबल को प्रदर्शित करता है। जैसे ए का कॉम्प्लीमेंट ए बार होगा, तो ये वाला जो सिंबल है जिसे बार बोलते हैं यहां पर ए बार या ए इनवर्स, इसे क्या बोलते हैं, कॉम्प्लीमेंट। ये सिंबल कॉम्प्लीमेंट वेरिएबल को प्रदर्शित करता है। जैसे ए का कॉम्प्लीमेंट ए बार, बी का कॉम्प्लीमेंट बी बार, सी का complement C bar. Clear? Very good.
अब अगर हम यहां पर एंड गेट, और गेट और नॉट गेट को कंपेयर करें तो इसको कैसे लिख सकते हैं? एंड का मतलब डॉट यानी मल्टीप्लाई, तो इसको लिखने का तरीका क्या है? ए डॉट बी। और का मतलब होता है प्लस, लिखने का तरीका ए प्लस बी। नॉट का मतलब होता है कॉम्प्लीमेंट, तो ए का कॉम्प्लीमेंट। यानी अगर यहां पर हम ये कहें कि एंड गेट में ए और बी दो इनपुट हैं तो इसका आउटपुट क्या होगा? ए डॉट बी होगा। और गेट में अगर मैं कहूं कि ए और बी दो इनपुट हैं तो इसका आउटपुट यानी एक्स का मान क्या होगा? X is equals to A plus B होगा। और अगर नॉट गेट की मैं बात करूं तो यहां पर ए क्या है? इनपुट, तो इसका एक्स यानी आउटपुट क्या होगा? तो आंसर है ए बार, यानी इसका इनवर्स, इसका अपोजिट। जीरो है तो वन, वन है तो जीरो, यही तो है नॉट गेट. Very good. अब अगर इन गेट्स को हम ट्रुथ टेबल की मदद से समझें, इनके इनपुट और आउटपुट की मदद से समझें, तो ये क्या है, जरा इसको भी ध्यान से देखिए। एंड गेट कहता है कि अगर हमारे इनपुट में कहीं पर भी दो बार एक है, यानी अगर हाई है इनपुट तो आउटपुट भी हमेशा हाई होगा। अगर दो इनपुट हाई नहीं है तो लो होगा। मतलब एंड गेट बोलता है कि अगर इनपुट में दोनों वन है, ए की वैल्यू भी वन है और बी की वैल्यू भी वन है, तो आउटपुट हमेशा वन आएगा। और अगर ऐसा नहीं है, अगर ए में वन नहीं है और बी में वन नहीं है, तो आउटपुट हमेशा जीरो यानी लो आएगा। तो वन का मतलब हाई और जीरो का मतलब लो, ये हो गया एंड। और गेट क्या कहता है? और कहता है कहीं पर भी वन हो तो आउटपुट वन आएगा, और अगर ए और बी कहीं पर भी वन नहीं है तो आउटपुट जीरो आएगा। और का मतलब या तो ए में वन है या तो बी में वन है या दोनों में वन है। तो अगर कहीं पर भी ए या बी में से हमें वन मिल जाएगा यानी हाई मिल जाएगा तो आउटपुट भी हाई आएगा। लेकिन अगर ना तो ए में हमें हाई मिला ना बी में हाई मिला तो आउटपुट हमारा जीरो आएगा। When A is 0, B is 0, then output is 0. When A is 1 or B is 1, then output is 1. Very good. जो नॉट गेट है वो क्या कहता है? नॉट का मतलब होता है इन्वर्टर, इनवर्स, अपोजिट।
मींस अगर ए हमारा जीरो है तो आउटपुट वन होगा, और अगर इनपुट हमारा वन है तो आउटपुट जीरो होगा। If input is zero output is one, if input is one output is zero, that is called not gate. समझ में आया? Not gate एकमात्र ऐसा गेट है जिसमें एक इनपुट और एक आउटपुट होता है। बाकियों में देखिए, बाकियों में इनपुट कितने हैं? दो दो इनपुट्स हैं, दो दो इनपुट और एक आउटपुट। लेकिन not gate एकमात्र ऐसा गेट है जिसमें एक इनपुट और एक आउटपुट है, यानी इनपुट जीरो तो आउटपुट वन, इनपुट वन तो आउटपुट जीरो। समझ में आया? ये एंड और और नॉट हो गया। Very good. अब बूलियन अलजेब्रा में बात करें तो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कैनोनिकल फॉर्म्स, यानी बूलियन अलजेब्रा को दो तरीके से प्रस्तुत किया जाता है, जिसे बोलते हैं बूलियन बीजगणित में कैनोनिकल फॉर्म क्या है। कैनोनिकल फॉर्म्स होता है किसी भी इक्वेशन को दर्शाने का तरीका, कैसे हम इक्वेशंस को दर्शाते हैं, कैसे डिजिटल सर्किट को लिख सकते हैं, that is called canonical form. तो बूलियन अलजेब्रा में कैनोनिकल फॉर्म क्या है, आइए समझते हैं। सबसे पहली बात जो एग्जाम में आता है कि बूलियन अलजेब्रा में जो कैनोनिकल फॉर्म्स है वो कितने तरीके की होती है। आंसर है दो तरीके की होती है। Canonical form of Boolean expression is mainly based on SOP यानी sum of product and POS यानी प्रोडक्ट ऑफ सम। दो तरीके की कैनोनिकल फॉर्म होती है, एक एसओपी यानी सम ऑफ प्रोडक्ट और दूसरा प्रोडक्ट ऑफ सम। अब ये क्या है, आइए जरा समझते हैं। बूलियन अभिव्यक्ति का विहित रूप मुख्य रूप से एसओपी उत्पाद का योग और पीओएस योग का उत्पाद पर निर्धारित है, आधारित है। ये होता क्या है, सम ऑफ प्रोडक्ट क्या है और प्रोडक्ट ऑफ सम क्या है, जिसको हम बूलियन अलजेब्रा में कैनोनिकल फॉर्म कह रहे हैं। What is this, आइए एक बार समझते हैं। Very good. सबसे पहले तो आप ये समझिए कि एसओपी की फुल फॉर्म है सम ऑफ प्रोडक्ट, पीओएस की फुल फॉर्म है प्रोडक्ट ऑफ सम, उत्पाद का योग और योग का गुणनफल। एसओपी को सम ऑफ मिन टर्म भी बोलते हैं, मिन टर्म का योग, और पीओएस को मैक्स टर्म भी बोलते हैं, यानी product of max term, max term का उत्पाद।
यानी एसओपी को मिन टर्म बोलते हैं और पीओएस को मैक्स टर्म बोलते हैं। SOP min term, POS max term. लेकिन ये सम ऑफ प्रोडक्ट होता क्या है, प्रोडक्ट ऑफ सम होता क्या है, आइए जरा इसको एक बार समझते हैं। बहुत आसान है। अगर हम एक इक्वेशन लें, A dot B plus A dot B bar dot C plus A dot B, तो ये प्लस क्या है, सम, और ये जो डॉट दिया हुआ है ये क्या है, प्रोडक्ट। यानी सम ऑफ प्रोडक्ट में पहले हम प्रोडक्ट करते हैं फिर हम उसका सम करते हैं। समझ में आया? यानी सम ऑफ प्रोडक्ट का मतलब क्या है, पहले प्रोडक्ट किया नंबर्स का फिर उनका सम कर दिया हमने, तो that is called sum of product. अगर सम ऑफ प्रोडक्ट की बात हो रही है तो शुरुआत किससे होगी, प्रोडक्ट से, फिर उसके बाद क्या होगा, सम, फिर प्रोडक्ट होगा, फिर सम होगा, फिर प्रोडक्ट होगा, तो इसको बोला जाता है सम ऑफ प्रोडक्ट। समझ में आया? लेकिन इसका ठीक उल्टा प्रोडक्ट ऑफ सम, यानी पहले क्या होगा, सम होगा। इसका भी उल्टा करिए, प्रोडक्ट ऑफ सम में पहले क्या होगा, सम, ए प्लस बी, फिर प्रोडक्ट डॉट, फिर sum, A plus B bar plus C, फिर product A plus B bar. समझ में आया? यानी दोनों में डिफरेंस क्या हुआ, अगर हम यहां पर समझने की कोशिश करें तो सम ऑफ प्रोडक्ट क्या है, A dot B plus A dot B bar dot C plus A dot B. यानी हमने क्या किया है, सम किया है किसको, प्रोडक्ट वाली चीजों को, सम ऑफ प्रोडक्ट। तो इसका मतलब याद हम कैसे रखें कि सम ऑफ प्रोडक्ट में पहले प्रोडक्ट आएगा, पहले मल्टीप्लाई करेंगे डॉट से और फिर उसके बाद क्या करेंगे, सम करेंगे, सम कर दिया। तो शुरुआत किससे होगी, प्रोडक्ट से, और उसके बाद सम होगा। वहीं अगर प्रोडक्ट ऑफ सम की बात करें तो पहले सम होगा, इसका भी उल्टा करो, पहले सम फिर प्रोडक्ट। तो सम मतलब जो भी नंबर है उसका sum, A plus B dot A plus B bar plus C dot A plus B bar, ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ सम। क्या ये बात समझ में आई? और हमने ये भी तो समझा है कि एसओपी को मिन टर्म बोलते हैं और पीओएस को मैक्स टर्म बोलते हैं। एसओपी को मिन टर्म और पीओएस को मैक्स टर्म। क्या ये बात समझ में आई? वेरी गुड, आगे आइए। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर ये तो हम समझ गए कि बूलियन अलजेब्रा क्या है, किसने बनाया, टोटल नंबर ऑफ गेट्स कितने हैं, जिसमें बेसिक गेट, यूनिवर्सल गेट और एक्सक्लूसिव यानी एक्स्ट्रा गेट्स हमारे कितने हैं। लेकिन जरा यह भी तो बताइए कि बूलियन अलजेब्रा में एक थ्योरम होती है जिसे बोलते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम, जो कि बहुत पॉपुलर भी है और आपके प्रीवियस ईयर्स में काफी पूछी भी गई है। क्या होती है डी मॉर्गन की प्रमेय यानी डी मॉर्गन्स थ्योरम? इसको डी मॉर्गन्स थ्योरम भी बोलते हैं और डी मॉर्गन्स लॉ भी बोलते हैं। है क्या ये? सबसे ज्यादा अगर गेट कोई इस्तेमाल किया जाता है तो वो यूनिवर्सल गेट है। अभी मैंने बताया था कि इसे यूनिवर्सल गेट इसीलिए बोलते हैं नैंड और नॉर को, क्योंकि इसका प्रयोग ज्यादातर गेट्स को बनाने के लिए, ज्यादातर डिजिटल सर्किट को क्रिएट करने के लिए करते हैं। तो क्वेश्चन ये उठता है सर, नैंड और नॉर गेट को कैसे इंप्लीमेंट करें, नैंड और नॉर गेट को किस तरीके से हम लागू कर सकते हैं, क्या तरीका है? इसको समझाने के लिए एक थ्योरम आई, एक नियम आया जिसको कहा गया डी मॉर्गन्स थ्योरम। यानी इसका उपयोग नैंड गेट और नॉर गेट जैसे मौलिक गेट कार्यों को लागू करने के लिए किया जाता है। यानी नैंड गेट को कैसे इंप्लीमेंट करें, कैसे लागू करें, नॉर गेट पे कैसे काम करें, इसको डिटेल में समझाया है जिसने, वो है De Morgan's theorem. It is used to implement, यानी De Morgan's is used to implement fundamental gate functions like NAND gate और नॉर गेट। अगर Exam में पूछा जाए कि नैंड गेट और नॉर गेट को इंप्लीमेंट करने के लिए क्या आया, तो आप कहेंगे डी मॉर्गन्स की थ्योरम आई या डी मॉर्गन्स के नियम आए। डी मॉर्गन्स के नियम कितने हैं? दो। डी मॉर्गन साहब ने दो थ्योरम और दो लॉज दी, जिसमें उन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि अगर दो नंबर को हम क्या करें, प्रोडक्ट करें, ए डॉट बी बार बराबर होगा सम की, यानी A bar plus B bar. यानी यूनिवर्सल तौर पर इन्होंने एक नियम बनाया कि अगर दो नंबर हैं, दो कोई डिजिट है ए बी, अगर हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं ए डॉट बी बार, तो ये जो एक्सपेंड होगा ये किसमें होगा, A bar plus B bar. यानी जो डॉट है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस में। और नीचे दूसरे नियम में क्या कहा, जो प्लस है वो डॉट में कन्वर्ट हो जाए, यानी A plus B bar is equals to A bar dot B bar.
तो डॉट प्लस में कन्वर्ट हो, ये पहला नियम, और प्लस डॉट में कन्वर्ट हो, ये दूसरा नियम। ये दो नियम दिए किसने? डी मॉर्गन्स थ्योरम ने, डी मॉर्गन्स नियम। अब इन नियम में क्या कहा गया? ये कहा गया कि नैंड गेट और नॉर गेट को कैसे इजी किया जाए, कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, इसी बात को समझाया गया है। Very good. अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर इनके नियम समझने से क्या होगा? जो पहला नियम है डी मॉर्गन्स का, ये वाला नियम डॉट प्लस में कन्वर्ट हो, इसका मतलब है कैसे हम नैंड गेट को नॉर गेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। पहला नियम क्या है? A dot B bar is equals to A bar plus B bar. देखो यही तो है जो यहां लिखा हुआ है पहला नियम, यानी ए बी बार को कैसे तोड़ें कि वो ए बार और प्लस बी बार में कन्वर्ट हो जाए, और इसे हम क्या बोलते हैं? नैंड गेट को नॉर गेट में कन्वर्ट करना। दूसरा नियम क्या है? इसका ठीक उल्टा, नॉर गेट को कैसे नैंड गेट में कन्वर्ट करें, यानी ए प्लस बी बार को कैसे ए बार बी बार में कन्वर्ट करें, that is called the second नियम। तो कई बार एग्जाम में पूछते हैं पहला नियम क्या है, तो आंसर है नैंड को नॉर में कन्वर्ट करना। दूसरा डी मॉर्गन्स का नियम क्या है? नॉर को नैंड में कन्वर्ट करना, ये दूसरा नियम है। बस ये बातें याद रखना, और ये याद रखना कि पहला नियम क्या है, डॉट को प्लस में कन्वर्ट करना, और दूसरा नियम क्या है, प्लस को डॉट में कन्वर्ट करना। बस नैंड को नॉर और नॉर को नैंड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, यही बात बताई है डी मॉर्गन्स थ्योरम में। अगर इतनी बातें आपको समझ में आई तो आइए पहले इतने का ही कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं, है ना। वैसे तो बूलियन अलजेब्रा के कई सारे लॉज हैं जहां से क्वेश्चन आता ही आता है, वो लॉज भी हमें पढ़ने पड़ेंगे, हमें इसका डिजिटल सर्किट भी बना के देखना पड़ेगा कि कैसे बूलियन अलजेब्रा में हम किसी भी सर्किट को डिजाइन कर सकते हैं। है तो बहुत कुछ, लेकिन जितना अभी हमने पढ़ा है क्या इसकी मदद से हम क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व कर सकते हैं? जरा एक बार देख लेते हैं। Have a look. Boolean algebra deals with variables that can have. Boolean बीजगणित उन चरों से संबंधित है जो हो सकता है। कितनी वैल्यूज होती हैं बूलियन अलजेब्रा में? Boolean algebra deals with variables that can have, कितने वेरिएबल्स होते हैं? टू डिस्क्रीट वेरिएबल्स या values, three discrete values, four discrete values या five discrete values. Very good. Values जो होती हैं या वेरिएबल्स जो होते हैं वो ए बी दो होते हैं, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा? Two discrete values.
तो बूलियन अलजेब्रा यानी बूलियन बीजगणित उन चरों से संबंधित है जो हो सकते हैं कितनी वैल्यूज के बराबर, टू डिस्क्रीट वैल्यूज के बराबर। Very good, next, Boolean algebra was introduced by dash in 1847। Boolean बीजगणित 1847 में डैश द्वारा पेश की गई थी। Alan Turing, Charles Babbage, George Boole या जॉन वॉन न्यूमैन। हम जानते हैं बूलियन अलजेब्रा को पेश करने वाले हैं जॉर्ज बूली, यानी third is the right answer. Very good, next, the result of Boolean expression is. Boolean अभिव्यक्ति का जो परिणाम है वो किसमें निकलता है? जो आउटपुट है बूलियन एक्सप्रेशन का वो किसमें रिप्रेजेंट किया जाता है बताइए? एंड और में, ट्रू या फॉल्स में, नैंड, नॉट या एंड में, या ऑल ऑफ these में। हम जानते हैं कि बूलियन एक्सप्रेशन कहता है, बूलियन अलजेब्रा कहती है या तो होगा या तो नहीं होगा, यानी यस या नो, जीरो या वन, यानी ट्रू या फॉल्स। तो आंसर क्या होगा? ट्रू फॉल्स, यानी second is the correct answer. Zero one कह सकते हैं, ट्रू फॉल्स कह सकते हैं, यस नो भी बोल सकते हैं। That is called Boolean expression. Very good, next, dash gate gives true output only when both input are true. कौन सा गेट तभी सही आउटपुट देता है जब दोनों इनपुट सही हो? अगर दोनों इनपुट वन है तो आउटपुट वन आ जाए, ये किसमें है? एंड में, और में, नॉट में या ऑल ऑफ these में? Very good, and the correct answer is and gate. And में हम लोग ने देखा था कि अगर दोनों इनपुट वन है तो आउटपुट क्या आएगा? वन। समझ में आया? और में क्या होता है? कहीं पर भी वन हो जाए, कहीं पर भी वन, तो आउटपुट वन होगा, एल्स जीरो होगा। Yes, very good. Gate give a true output when at least one output is true. आ भी गया क्वेश्चन। डैश गेट तब सही आउटपुट देता है जब कम से कम एक आउटपुट सही हो, यानी कहीं एक जगह पर ट्रू हो। ट्रू मतलब वन, ए या बी इनपुट में कहीं पर भी अगर वन होगा तो आउटपुट क्या होगा? वन। और ये किसमें कहा गया? और गेट में। जीरो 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 होगा, कोई वन नहीं है। जीरो वन वन होगा क्योंकि वन है बी में, वन जीरो ए में वन इसलिए आउटपुट वन, और ए बी दोनों में वन तो इसलिए आउटपुट वन होगा ही। तो डैश गेट तब सही आउटपुट देता है जब कम से कम मिनिमम एक आउटपुट सही हो, जब एक में वैल्यू वन हो। Very good.
Dash is a single input single output gate. बताओ, डैश एकल इनपुट एकल आउटपुट गेट है जिसमें सिंगल इनपुट वैल्यू है और सिंगल ही आउटपुट वैल्यू है, यानी वन एंटर करेंगे जीरो आएगा, जीरो एंटर करेंगे वन आएगा, यानी इनवर्स हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। ये गेट है not gate, inverter gate, not gate, zero one one zero. Very good. Next, this gate is also known as inverter gate. इस गेट को इन्वर्टर के नाम से भी जानते हैं। एंड और नॉट या all of these. Correct answer है not gate is called inverter gate. हम लोग not gate को इन्वर्टर भी कहते हैं। Same zero one one zero, input zero होगा आउटपुट वन आएगा, इनपुट वन होगा आउटपुट जीरो आएगा। Very good. Next, Boolean algebra is also called as, बताओ बुलियन बीजगणित को क्या कहा जाता है? Switching algebra, arithmetic algebra, linear algebra या सिर्फ अलजेब्रा? बुलियन अलजेब्रा का दूसरा नाम है स्विचिंग अलजेब्रा, यानी first is the right one, क्योंकि यहां पर हम लोग स्विचेस का प्रयोग करते हैं। ऑन ऑफ स्विच में क्या होता है? On off, zero one, yes no, या तो फैन चलेगा या तो नहीं चलेगा, जीरो या तो वन, यस या तो नो, तो that is called switching algebra. Very good. The symbol plus in Boolean is also known as dash operator. Boolean में प्रतीक प्लस को डैश ऑपरेटर के रूप में भी जाना जाता है। एंड और एक्सॉर या नॉर। प्लस ऑपरेटर का मतलब और, A B, A plus B, ये प्लस का मतलब क्या है? प्लस का मतलब और gate. Very good. Next, the format used to present the logic output for the various combination of logic input to a gate is called. किसी गेट पर लॉजिक इनपुट के विभिन्न संयोजनों के लिए लॉजिक आउटपुट प्रस्तुत करने के लिए उपयोग किए जाने वाले प्रारूप को क्या कहा जाता है? ऐसा ही ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर हम इनपुट्स एंटर करें और हमें आउटपुट मिल जाए, तो उसको क्या बोलेंगे? बुलियन कांस्टेंट नहीं, बुलियन वेरिएबल नहीं, ट्रुथ टेबल बिल्कुल सही, जहां पर हम इनपुट्स लिखते हैं और उसके रिस्पेक्ट में हमें आउटपुट मिलते हैं, that is called truth table.
Yes, inputs and उसके रिस्पेक्ट में output, truth table. Next, which one of the following logical operation is represented by dot sign in Boolean algebra? निम्नलिखित में से कौन सा तार्किक संचालन किसके द्वारा दर्शाया जाता है? बूलियन बीजगणित में साइन इन करें, यानी डॉट साइन का प्रयोग हम क्यों करते हैं? डॉट साइन का मतलब and operator. X is equals to A dot B, और डॉट मतलब एंड, एंड मतलब ये वाला सिंबल, डी वाला सिंबल। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? डॉट को, यानी मल्टीप्लाई को, यानी एंड को। Very good. Next, how many total logic gates are there in Boolean algebra? बताओ बूलियन बीजगणित में कुल कितने लॉजिक गेट होते हैं? 4 ओनली, 2 ओनली, 5 ओनली या 7 only? Correct answer is 7 only. Total gates की संख्या कितनी है? 7। बेसिक गेट 3, एंड और not, exclusive 2, x और एक्स नॉर, और यूनिवर्सल गेट नैंड और नॉर, 7। Next, the expression y is equals to AB plus BC plus AC shows the dash operation. अभिव्यक्ति y is equals to AB plus BC plus AC dash operation दर्शाती है। यह तो आएगा ही आएगा क्वेश्चन, यानी पहले क्या है? मल्टीप्लाई ए डॉट बी, फिर प्लस है, तो मल्टीप्लाई मतलब सम ऑफ प्रोडक्ट या प्रोडक्ट ऑफ सम। तो जो हम, जो पहले मिलता है वो बाद में हो जाता है, यानी मल्टीप्लाई बाद में जाएगा, यानी प्रोडक्ट बाद में जाएगा, तो क्या हो गया? सम ऑफ प्रोडक्ट यानी एसओपी। ये जो इक्वेशन है ये क्या शो कर रही है? एसओपी है ना, सम ऑफ प्रोडक्ट है। पहले ए डॉट बी यानी प्रोडक्ट हो गया, फिर सम हो गया, तो उल्टा यानी सम ऑफ प्रोडक्ट। या ऐसे देख लीजिए A B plus B C plus A C, plus plus बीच में है, प्लस प्लस मीन सम, तो सम ऑफ प्रोडक्ट, जैसे भी याद करना चाहे। Next, the expression y is equal to A plus B, B plus C, C plus A, ये क्या है? A plus B dot B plus C dot C plus A, तो पहले प्लस है यानी प्लस बाद में जाएगा, सम बाद में जाएगा मतलब प्रोडक्ट ऑफ सम है ना, उसका उल्टा, product of sum form is the right one.
ये क्या है? ये कैनोनिकल फॉर्म्स हैं, यानी बूलियन अलजेब्रा की दो तरीके की कैनोनिकल फॉर्म्स होती हैं, एक एसओपी और एक POS. Very good. Next, the terms in SOP are called. कह रहा है एसओपी में जो शर्तें होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? Max term, min term, mid term या सब टर्म? सम टर्म्स बताइए। हम लोग ने पढ़ा था कि एसओपी को क्या बोलते हैं? मिन टर्म। तो आंसर क्या हो गया? That is min terms. यानी कैनोनिकल फॉर्म्स कितनी हैं? दो, एसओपी और पीओएस, जिसमें एसओपी को क्या बोलते हैं? मिन टर्म, और पीओएस को क्या बोलते हैं? Max term. So the term POS are called. POS में शर्तों को क्या कहा जाता है? पॉइंट प्रोडक्ट ऑफ सम में शर्तों को, टर्म्स को क्या कहा जाता है? तो आंसर है max term. Very easy. Next, how many Boolean expressions can be formed with four Boolean variable? आएगा ही आएगा ये क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चार बुलियन चर के साथ कितने बुलियन अभिव्यक्तियाँ बनाई जा सकती हैं? पूछा भी गया इस तरीके का क्वेश्चन। कितनी दी हुई है यहां पर? चार बुलियन चर, यानी कितने बुलियन एक्सप्रेशंस हैं? How many Boolean expressions can be formed with four Boolean variables? Variables कितने हैं? चार। कितने बुलियन एक्सप्रेशन बनाए बनाए जा सकते हैं? टू की पावर टू की पावर एन, यानी जो हमारा फॉर्मूला बनेगा इसके लिए वो क्या है? टू की पावर टू की पावर एन, और यहां पर एन की वैल्यू क्या दी हुई है? फोर बुलियन वेरिएबल्स, चार बुलियन वेरिएबल। तो एन की वैल्यू अगर फोर कर दे तो means n is equals to four. तो टू की पावर टू की पावर फोर का मतलब दो की घात सोलह, टू की पावर सिक्सटीन, यही तो होगा। फोर का मतलब क्या होगा? Two into two into two into two, यानी सिक्सटीन। तो टू की पावर सिक्सटीन का मतलब हो गया पैंसठ हजार पांच सौ छत्तीस, यानी third is the right one. बोलो, अगर यहां पर फोर वेरिएबल्स दिए हुए हैं तो कितने बुलियन एक्सप्रेशन बनाए जा सकते हैं? टू की पावर टू की पावर एन, एन कितना दिया हुआ है? चार, एन चार रखने पर क्या आएगा? टू की पावर सिक्सटीन, और टू की पावर सिक्सटीन को ओपन करेंगे क्या आएगा? पैंसठ हजार पांच सौ छत्तीस। समझ में आया? अब यहां पर कोई भी वैल्यू गिवन हो, चार की जगह पर दो हो, एक हो, तीन हो, पांच हो, सबके साथ कर लेंगे आप, बस ये फॉर्मूला याद रखना है आपको। Next, Which logical gate is known as universal gate? आसान सा क्वेश्चन, किस लॉजिकल गेट को यूनिवर्सल गेट के नाम से जानते हैं? हम लोग जानते हैं नैंड और नॉर गेट को यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। क्या नैंड है यहाँ पर? बिल्कुल है। क्या नॉर दिख रहा है? जी नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? NAND gate is the right one, which is called the universal gate. Next, Boolean algebra is also called as. Boolean बीजगणित को क्या कहा जाता है? अभी देख भी चुके हैं इस तरीके का क्वेश्चन कि बूलियन अलजेब्रा का इस्तेमाल करते हैं गेट्स के रूप में ऑन ऑफ करने के लिए, यानी स्विचिंग अलजेब्रा भी इसको बोलते हैं। Next, how many entries will be in the truth table of a 4 input NAND gate? बताओ, 4 इनपुट नैंड गेट की सत्य तालिका में कितनी प्रविष्टियाँ होंगी? अगर ट्रुथ टेबल के रिस्पेक्ट में 4 इनपुट गिवन हैं तो how many total entries, कुल एंट्रीज कितनी होंगी? वेरी इजी, 2 की पावर 4 यानी 16, तो यानी 2 की पावर एन। एंट्रीज के लिए जो हमारा शॉर्टकट है वो क्या है, जो फॉर्मूला है वो क्या है? 2 की घात एन, 2 की पावर एन, एन का मतलब 4, 2 की पावर 4 मीन 16। तो how many entries will be in the truth table of 4 input? अगर 4 इनपुट गिवन है तो टोटल पॉसिबिलिटीज कितनी हो सकती हैं एंट्रीज की? 4 इनपुट नैंड गेट की सत्य तालिका में कितनी प्रविष्टियाँ होंगी टोटल? तो 2 की पावर एन मतलब 60। Very good. A digital circuit that can store only 1 bit is called. कह रहा है एक डिजिटल सर्किट जो केवल एक बिट को स्टोर करता है उसे क्या बोलते हैं? Register, NOR gate, flip flop या एक्सॉर गेट? बताओ। सबसे छोटी यूनिट बिट होती है जिसको बाइनरी डिजिट बोलते हैं, और ये जो 0 और 1 है ये जहाँ पर स्टोर होता है that is called flip flop. एक 0 या एक 1 को स्टोर करने के लिए फ्लिप फ्लॉप का प्रयोग करते हैं। और फ्लिप फ्लॉप के कलेक्शन को क्या बोलते हैं? The collection of flip flop is called, very good, that is called register. The collection of flip flop is called register, है ना, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन बहुत तरीके से एग्जाम में पूछते हैं कि रजिस्टर किसका कलेक्शन है? फ्लिप फ्लॉप का। फ्लिप फ्लॉप के मिलने से क्या बनता है? रजिस्टर बनता है। बिट कहाँ पर स्टोर की जाती है? The place where bit is stored, flip flop. A digital circuit that can store 1 bit, वो डिजिटल सर्किट जिसमें केवल एक बिट को स्टोर किया जाता है, क्या है? फ्लिप फ्लॉप है। समझ में आया? Very good.
Question number 22, dash is used to implement fundamental gate functions like NAND gate and NOR gate. बताओ, डैश का उपयोग नैंड गेट और नॉर गेट जैसे मौलिक गेट कार्यों को लागू करने के लिए किया जाता है। अभी डिस्कस किया था कि अगर हमें नैंड गेट और नॉर गेट को इंप्लीमेंट करना है, लागू करना है, तो हम क्या करेंगे? हम डी मॉर्गन्स थ्योरम का प्रयोग करेंगे या डी मॉर्गन्स के नियम, उनके लॉस का प्रयोग करेंगे। The correct answer is De Morgan's theorem और डी मॉर्गन्स लॉ। कितने नियम हैं? दो नियम। There are two laws of the De Morgan's theorem. और क्वेश्चन ऑफ द डे, उम्मीद है कि आपको ये सारे क्वेश्चन, इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आया है तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। How many Boolean expressions can be formed with 3 Boolean variables? अभी मैंने 4 बुलियन वेरिएबल्स के साथ आपको करवाया था। अगर 4 की जगह पर 3 बुलियन वेरिएबल्स हो, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया है, बताओ 3 बुलियन चर के साथ कितने बुलियन अभिव्यक्तियाँ बनाई जा सकती हैं? 16, 1024, 32 या 256, 256। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। सेशन कैसा लगा? अगर आपको बुलियन अलजेब्रा का कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो तो एक बार लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, सर जितना आपने बताया ये क्लियर है, आसान है। बुलियन अलजेब्रा के बहुत सारे लॉज भी हैं जिनको याद करने पड़ेंगे, क्योंकि लॉज से भी क्वेश्चन बनते हैं। सर्किट डिजाइनिंग भी आपको देखनी पड़ेगी, क्योंकि एक्सप्रेशन आपको दे देंगे और कहेंगे सर्किट डिजाइन करके बताइए कौन सी इमेज सही है, या इमेज आपको देंगे, पूछेंगे कौन सा एक्सप्रेशन इस इमेज को डिस्क्राइब करता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं बुलियन अलजेब्रा में। बहुत प्यारा टॉपिक है, बहुत कूल डाउन होके आपको इस टॉपिक को पढ़ना है, बार-बार रिवाइज करना है, तभी जाकर बुलियन अलजेब्रा, डेटा स्ट्रक्चर जैसे टॉपिक्स पे पकड़ बन पाएगी। और आप जानते भी हैं कि कंप्यूटर ऑपरेटर में सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस आते हैं वो बुलियन अलजेब्रा है, डेटा स्ट्रक्चर है, नेटवर्किंग है, नंबर सिस्टम है, डेटाबेस है, है ना, बहुत भर भर के क्वेश्चंस। तो उन टॉपिक्स को फ्लो चार्ट है, सॉफ्टवेयर है, तो एमएस वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट है, उन टॉपिक्स को पहले पढ़ने की रिक्वायरमेंट है जिनकी वेटेज ज्यादा है, और जिनकी वेटेज कम है उनको बाद में पढ़ने की रिक्वायरमेंट है, ताकि आप पहले उन टॉपिक्स को बार-बार रिवाइज कर पाए ना एग्जाम तक, जो टफ है, और जो आसान है उनको तो आप बाद में भी पढ़ सकते हैं बहुत आसान से, है ना। तो लेकिन पहला फोकस होना चाहिए database, networking, number system, Boolean algebra, MS Word, Excel, PowerPoint, जो कि भारी भरकम टॉपिक्स हैं। तो अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप कोर्सेज से भी कनेक्ट कर सकते हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर का कोर्स डेली चल रहा है 2 पीएम पर 11 जनवरी से। यूपी पुलिस एसआई एएसआई का कोर्स डेली चल रहा है 8 जनवरी से 12 पीएम पर। और यूपी पुलिस प्रोग्रामर ग्रेड 2 जो आपको कंप्लीट रिकॉर्डेड फॉर्मेट में दिया जा रहा है, कहां पर? Arora Educator एप्लीकेशन पर। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन व्हाट्सएप कर सकते हैं दिए गए नंबर पे। कैसा लगा सेशन कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में कोई और टॉपिक के साथ। Till then bye bye and take care. Thank you very much guys.